हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो? I hope आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और जबरदस्त होंगे। मैं आपका अपना आयुष सर आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट सूचना बोल सकते लेकर के यहाँ है कि नहीं।
और मैं गौरव सर। बिल्कुल हाँ।
तो यहाँ पर हम लोग आज जो बात करने वाले हैं केमिस्ट्री के रिड्यूस सिलेबस पर। ये रिड्यूस सिलेबस आपके एग्जाम पर क्या इंपैक्ट डालेगा और आप इसको किस तरीके से पॉजिटिव वे पे ले सकते हैं। रिड्यूस सिलेबस हुआ तो ऑफकोर्स पॉजिटिव एक नोट तो है ही आपके लिए, है ना।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन हम लोगों को कौन कौन से प्रिकॉशन लेने हैं ड्यूरिंग द प्रिपरेशन, ताकि बाय चांस देखिए कभी कभार JEE Main के ऊपर रहता है कि बहुत बार ऐसा भी हुआ है कि जैसे पिछले साल सॉलिड स्टेट आपके सिलेबस में हटा दिया था, लेकिन हर शिफ्ट में उससे एक एक सवाल पूछा ही है उसने, लेकिन इस बार स्ट्रिक्टली हटा है तो मे बी शायद सवाल ना आए, है ना।
नहीं था नहीं था हाँ। कोई मतलब ही नहीं रहा। हम्म हम्म,
तो हम लोग चीज़ों को देखते हैं कि कौन कौन से चैप्टर्स सबसे पहले आपके सिलेबस से हटे हैं और कौन कौन से टॉपिक।
जी यहाँ आपको एकदम एक्यूमुलेटिव इंफॉर्मेशन मिलेगी कि क्या क्या है, जैसे आप देख रहे हैं हर chapter wise, topic wise. Sir please continue.
तो देखिए सबसे पहला चैप्टर हमारे सामने आता है some basic concept of chemistry, जहां पर physical quantities, their measurement, precision, accuracy, significant figure. ऐसे भी बच्चे हैं ना सर, प्रिसीजन, सिग्निफिकेंट फिगर्स को बहुत ज़्यादा डेप्थ में पढ़ते नहीं थे, और ठीक है अगर हट गया तो कोई नहीं, आपको फ़ायदा ही एक तरीके से। ऐसा यूनिट्स, ऐसा unit dimensional analysis, dimensional analysis chemistry से हटा, लेकिन फिजिक्स के पार्ट में तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा, ठीक है।
बिल्कुल।
अब बात करते हैं जो सबसे मेजर चैप्टर था स्टेट्स ऑफ मैटर, इसको पूरे तरीके से हटा दिया गया।
बहुत सारे लोग ने तो इसको ऑलरेडी पढ़ भी रखा हो।
हाँ, लेकिन इसको पढ़ना सर जरूरी है, क्योंकि अगर आप इसके बेसिक कॉन्सेप्ट को नहीं जानेंगे तो कहीं ना कहीं थर्मोडायनेमिक्स, इक्विलिब्रियम, आप कोई भी चैप्टर उठा लो, इसका तो यूज आपको पढ़ना ही है।
हाँ हाँ। इक्विलिब्रियम, हाँ बिल्कुल। हम्म,
तो आपको एक बेसिक नोट में तो कम से कम पता होना चाहिए। रियल गैस में बहुत ज्यादा डेप्थ में जाए जाए या ना जाए, लेकिन आइडियल गैस की जानकारी आपको रखनी पड़ेगी, है कि नहीं बेटा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
आगे बात करते हैं एटॉमिक स्ट्रक्चर। एटॉमिक स्ट्रक्चर में देखो Thomson Rutherford atomic model and their limitation हट चुका है। पहले भी सवाल आपके भोर से ही ज्यादातर पूछे जाते थे, अभी भी सवाल भोर से ही पूछे जाएंगे, तो ठीक है, इन टॉपिक्स को भी हटा दिया गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है। Chemical bonding and molecular structure में कोई चेंजेस नहीं है, केमिकल थर्मोडायनेमिक्स में कोई चेंजेस नहीं है, सोल्यूशन में कोई चेंजेस नहीं है, इक्विलिब्रियम में कोई चेंजेस नहीं है, रिडॉक्स रिएक्शन एंड इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में कोई चेंजेस नहीं है, केमिकल काइनेटिक्स में कोई चेंजेस नहीं है। अब बात आता है सरफेस केमिस्ट्री के।
हम्म।
सरफेस केमिस्ट्री हटा दिया गया है,
ये एक थोड़ा सा नेगेटिव इम्पैक्ट हो सकता है क्योंकि सरफेस केमिस्ट्री से बहुत ही आसान सवाल आते थे, जैसा नाम है इसका सरफेस, सरफेस के नॉलेज से ही सवाल बनते थे इससे।
देखिए ऑब्वियसली। और एक बात बस मैं ये बोलना चाहूंगा, प्रिकॉशन के तौर पर आप कोलाइडल सोल वाला पार्ट जरूर पढ़ के जाइए। पता है क्यों?
बिल्कुल हाँ।
क्योंकि प्रैक्टिकल वाले पार्ट में एक है लायोफिलिक एंड लायोफोबिक सोल का प्रिपरेशन वाला, तो कहीं ना कहीं देखो अगर सिलेबस में उसने नाम भी लिखा है ना, तो उससे रिलेटेड सवाल पूछे जा सकते हैं, है कि नहीं।
यस यस बिल्कुल
तो उस पार्ट को आपको थोड़ा सा पढ़ करके जाना, ये नहीं कि आप एकदम पूरा निग्लेक्ट करके सरफेस केमिस्ट्री को बैठे, ठीक है। ऑल दो बहुत ज्यादा डेप्थ में सवाल नहीं आएंगे।
नहीं आएगा।
नेक्स्ट बात करते हैं पीरियोडिसिटी, पीरियोडिक टेबल जिसको कहते हैं classification of element and periodicity in the property, उसमें कोई चेंजेस नहीं है। जनरल प्रिंसिपल, अच्छा मेटलर्जी को पूरे तरीके से हटा दिया गया, हाइड्रोजन को पूरे तरीके से हटा दिया गया, एस ब्लॉक को पूरे तरीके से हटा दिया गया है। ये चैप्टर्स आपके इनऑर्गेनिक के वो चैप्टर्स हैं जिनमें बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान होते थे कहीं ना कहीं। लेकिन मैं एक बात बोलूं सर, ये स्कोरिंग तो था कहीं ना कहीं,
हाँ बिल्कुल, छोटे छोटे चैप्टर्स जो थे बहुत ही स्कोरिंग, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आएगा ही आएगा, और चार तीन ऐसा करके बारह क्वेश्चन के नंबर नंबर के क्वेश्चन आते ही थे।
है ना, स्ट्रेट फॉरवर्ड, हाँ मार्क्स, हाँ तो मैं ये बोलूँगा ठीक है ये चलो हट गया तो आपका थोड़ा सा तो एक लोड है ना सर कि हमको रटने वाला वो थोड़ा सा कम हो गया।
बिल्कुल, वो थोड़ा कम हुआ है। हाँ, और कहीं ना कहीं मेंटली भी ये सपोर्ट करा कि इतने चैप्टर्स हट गए हैं, नंबर ऑफ चैप्टर्स कम है ऐसे, तो मेंटली बच्चों को थोड़ा सा बेनिफिट मिल सकता है।
हाँ हाँ एकदम एकदम। अब बात करते हैं पी ब्लॉक, कोई चेंज नहीं है, डी एंड एफ ब्लॉक में कोई चेंजेस नहीं है, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में कोई चेंजेस नहीं है, इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री अगेन रटने वाला चैप्टर हट चुका है, जिसको रटने में बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान होते थे कहीं ना कहीं।
हम्म
Purification and characterization of an organic compound में सर कोई चेंजेस नहीं है।
हम्म बिल्कुल
Some basic principle of an organic chemistry में भी
कोई चेंज नहीं। हाँ, एज it is कोई चेंज नहीं है।
हाइड्रोकार्बन कोई चेंज नहीं, मतलब ऑर्गेनिक में
ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में मेनली ये पॉलीमर और एवरीडे लाइफ हटा है, जो कि ऑब्वियसली स्कोरिंग चैप्टर्स हुआ करते थे, पर एनीवेज वो भी याद ही करने वाले थे।
हाँ, लेकिन
एवरीडे लाइफ में आपको टोटल याद करना था, बड़े बड़े स्ट्रक्चर कॉम्प्लिकेटेड, तो बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम होती थी, तो अच्छा ही हुआ है।
कहीं ना कहीं आईआईटी के जो स्टूडेंट्स होते थे सर, उनको कहीं ना कहीं ये लगता था कि यार रटने वाला पार्ट क्यों कर रहे हैं, है कि नहीं, थोड़ा सा हेजिटेशन रहता है, है कि नहीं।
हाँ, उनको याद करने से हमेशा ही प्रॉब्लम रहती है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो कहीं ना कहीं ये चैप्टर्स हटना उनके मेंटेलिटी के लिए, एग्जाम मेंटेलिटी के लिए एक प्लस पॉइंट भी है कहीं ना कहीं, है ना।
और बायोमोलिक्यूल में रह गई बात, तो सब कुछ तो सेम था, एक नया वर्ड हार्मोन वहाँ पे इंट्रोड्यूस था, तो मुझे लगता है कि अगर नया वर्ड इंट्रोड्यूस हो तो हो सकता है कि एक क्वेश्चन होप कर सकते हैं हम लोग, है ना।
एकदम एकदम ये भी एक कहीं ना कहीं आपके लिए प्लस पॉइंट का काम करेगा, hormones and the general principle, बहुत ज़्यादा डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं,
हाँ, एक दो पैराग्राफ है एनसीईआरटी में, I think that is more than sufficient.
More than enough.
So that that is it. हम लोग बात कर सकते हैं कि भाई ये इतने चैप्टर्स कम हुए हैं तो हम इनको पॉजिटिव वे में लें, क्योंकि नो डाउट आपने कवर किया है तो वो आपको नुकसान नहीं पहुंचाएगा, पढ़ लिए हैं तो अच्छी बात है, कोई बात
अब नुकसान इसलिए नहीं पहुंचाएगा क्योंकि अभी तक एडवांस का सिलेबस सर क्लियर नहीं है, है ना।
नहीं, नहीं आया है, नहीं जानते हम कि क्या रहेगा क्या नहीं रहेगा।
हाँ, तो आप ये बात आप मान करके चलो कि एडवांस में अगर आपने पढ़ रखा, ऑब्वियसली सबका प्रिपरेशन हो चुका रहता है सर इस समय तक।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अब आप एक महीना बाद तो सर रिवीजन नोट पे आ जाते हैं, जनवरी में एग्जाम देना है, तो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स का ये प्रिपरेशन हो चुका होगा, तो उनके लिए ये नहीं अरे यार मैंने प्रिपरेशन क्यों की, बेकार हो गया, ऐसा कुछ नहीं लेना बेटा।
हाँ, जनवरी में एग्जाम देना है, कुछ नहीं।
कहीं ना कहीं आपको ये IT advance के एग्जाम में बहुत ज़्यादा बेनिफिट देने वाला है, तो मस्त होकर के तैयारी करते रहो, है कि नहीं, क्योंकि अगर आप अपने तैयारी को ज़बरदस्त तरीके से करोगे तो आप एग्जाम में तो ज़बरदस्त परफॉर्म करोगे ही करोगे, है कि नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो आज का हम लोग यहीं पर सेशन समाप्त करते हैं। इसी तरीके से आपको अदर सब्जेक्ट्स के भी वीडियोस मिलते रहेंगे हमारे चैनल पर। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, लाइक करना मत भूलना और शेयर करना तो एकदम भी कतई नहीं भूलने का है, है कि नहीं।
और आखिरी में ऑल द वेरी बेस्ट, अच्छे से तैयारी करते रहो।
यस, thank you.